पुराने समय में अंग्रेजी दवाओं का चलन नहीं था। उस समय आयुर्वेदिक दवाओं से और घरेलू या देसी तरीकों से ही इलाज होता था। उस समय लोग हृष्ट पुष्ट होते थे और लंबी आयु होती थी। इसलिए हमारा मानना है कि हर बीमारी का इलाज आयुर्वेद में है और इसके साइड इफेक्ट्स भी नहीं होते। इसलिए Ayurveda Home Care में हम लेकर आए हैं आपके लिए घरेलू और आयुर्वेदिक नुस्खे। आज हम बता रहे हैं गर्मियों में अपनी त्वचा यानी कि स्किन की रक्षा कैसे करें। बाजार में बहुत सारे सनस्क्रीन, क्रीम और मॉइस्चराइजर उपलब्ध हैं, पर हम आपको बताएंगे देसी टोटके या घरेलू तरीके गर्मी से अपनी स्किन का बचाव करने के लिए। कामकाजी महिलाओं को अपने ऑफिस प्लेस पर जाने के लिए अक्सर ट्रैफिक जाम, एयर पोल्यूशन तथा हवा में मिली डस्ट से प्रतिदिन जूझना पड़ता है। इसलिए इन महिलाओं को अपने अंगों की स्वच्छता पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए। कामकाजी महिलाओं को गर्मियों में सोने से पहले अपने चेहरे की गंदगी, पसीने की बदबू तथा तेलीय पदार्थ को अपने अंगों से छुड़ाने के लिए रात में अपनी त्वचा को स्वच्छ पानी से अवश्य धोना चाहिए। गर्मियों में तुलसी या नीम वाला फेस वॉश सबसे उपयुक्त है। इससे मैल तो दूर होता ही है, त्वचा पर फोड़े फुंसी या लाल चकत्ते की समस्या से भी निजात मिलता है। अब हम आपको कुछ खास और आसान घरेलू तरीके और beauty tips बताएंगे जो गर्मी के दिनों में आपकी स्किन की ताजगी और खूबसूरती बरकरार रखने में आपकी मदद कर सकते हैं। त्वचा को साफ करने के बाद ठंडे गुलाब जल से त्वचा की रंगत निखारिए। इससे न केवल त्वचा में ताजगी तथा शीतलता आती है, बल्कि इससे त्वचा में रक्त संचार प्रवाह को नियमित करने में मदद भी मिलती है तथा चेहरे की चमक दमक बढ़ जाती है। एक चम्मच इसबगोल के छिलके को पानी में मिक्स करके चेहरे पर लगाएं। 10 मिनट तक इसे लगे रहने दें, फिर साफ ठंडे पानी से अच्छी तरह मुंह धो लें। सख्त गर्मी के समय ये मास्क आपकी स्किन को न सिर्फ ठंडक पहुंचाएगा बल्कि हर तरीके की चिकनाई को भी दूर कर देगा। गर्मियों में इस मास्क का रोजाना दोपहर को इस्तेमाल आपकी स्किन को ताजगी का एक नया एहसास देगा। गर्मियों में मुल्तानी मिट्टी का मास्क भी बहुत उपयोगी साबित होता है। ये हर तरीके की स्किन के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। स्किन पर निखार लाने के लिए ज्यादा से ज्यादा फलों का इस्तेमाल करें। फलों का ताज़ा मिक्सचर भी चेहरे पर लगाएं। इससे स्किन में चमक के साथ-साथ कशिश भी पैदा हो जाएगी। बहुत ज़्यादा गर्मी से अगर आपकी स्किन झुलस जाए या एलर्जी हो जाए तो कोई क्रीम इस्तेमाल ना करें, बल्कि कद्दू के टुकड़े काट कर चेहरे पर मसलते रहें। जब उसका रस खत्म हो जाए तो एक और टुकड़ा लें और फिर यही प्रोसेस जारी रखें। ये स्किन को ठंडक पहुंचाएगा और गर्मी का असर भी जाता रहेगा। जिनकी स्किन ऑयली है उनके लिए ये तरीका बहुत फायदेमंद है। एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी, एक चम्मच नींबू का रस और एक अंडे के एग वाइट को मिलाकर पेस्ट बना लें। फिर इसे कॉटन की मदद से सारे चेहरे पर लगाएं और 10 मिनट के बाद चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। हमारे घरेलू नुस्खों को ध्यान से सुनने के लिए धन्यवाद। अब सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Ayurveda Home Care. आजमाइए यहाँ बताए गए नुस्खे और उठाइए पूरा लाभ।